नमस्कार दोस्तों 20 फरवरी 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन कौन सी न्यूज़ है। तो प्रधानमंत्री जी ने welcome किया है। एक टीम आई है अफगान हिंदूज और सिख्स की, तो इस रिस्पेक्ट में जो न्यूज़ है इसको हम लोग देखेंगे। फिर राजस्थान के अंदर एक बड़ा ही रेग्रेसिव सोशल कस्टम हुआ करता था कि जो दलित कम्युनिटी के लोग हैं वो अपनी शादी के समय पे घोड़े पे नहीं चढ़ सकते। अब इस ऑपरेसिव कस्टम को फाइनली हम लोग हरा पा रहे हैं और ओवरऑल पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन की प्रोटेक्शन के अंदर अगर किसी दलित युद्ध की शादी हो रही है तो वो घोड़ी चढ़ रहा है और कोई कुछ नहीं बोल सकता। कहीं ना कहीं जो सो कॉल्ड अपर क्लास के लोग हैं जो अपने आप को बड़ा अच्छा समझते थे और पहले ऐसा नहीं करने देते थे, उनको भी अभी अवेयरनेस आ रही है कि नहीं भाई ये सब बातें सही नहीं है, नेशनल इंटीग्रिटी हमारी सोशल यूनिटी के लिए बिल्कुल सही नहीं है। तो इस रिस्पेक्ट में एक न्यूज है, इसको देखेंगे। फिर Kisan drone के रिस्पेक्ट में एक न्यूज है, यहाँ पे बात करेंगे। पुतिन ने न्यूक्लियर ड्रिल्स लॉन्च कर दी हैं यूक्रेन के बॉर्डर पे, ये जो बवाल चालू हुआ है खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है, इसको देखेंगे। Rear seatbelts के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है, इसके बारे में बात करेंगे। एम सिक्सटी हेलीकॉप्टर्स इंडिया खरीद रहा है यूएस से, इंडिया यूएस से भी हेलीकॉप्टर खरीद रहा है, रशिया से भी खरीद रहा है, दोनों के बारे में देखेंगे। वेस्ट बंगाल के गवर्नर ने बिल फिर वापस भेज दिया है। कौन सा बिल? तो भैया ममता बनर्जी जी जो कि सीएम है वेस्ट बंगाल की, उन्होंने स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का सेशन बुलाना था सात मार्च को, लेकिन उसके ऊपर सिर्फ ममता बनर्जी जी की साइन थी, तो जगदीप धनखड़ ने बोला कि पूरे कैबिनेट की साइन नहीं है तो मैं कैसे परमिशन दूं, बिल वापस भेज दिया। तो ये जो सीएम वर्सेस गवर्नर चल रहा है वेस्ट बंगाल का, इसको देखेंगे। हिमालयन इकोसिस्टम में पॉलिनेशन के रिस्पेक्ट में मॉथ्स की क्या इंपॉर्टेंट है, इस रिस्पेक्ट में एक न्यूज है, इसको देखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। If possible for you please click the join button, join button दबाने से खासा मदद मिलती है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। चलिए आज का वर्ड ऑफ द डे मतलब ह्यू। ह्यू मतलब किसी को चॉप करना, किसी को काटना। तो एक कुल्हाड़ी लेके देखिए यहाँ पे लकड़ी काट रहा है कोई, तो इसको आप कह सकते हो ह्यू, एच ई डब्ल्यू। वुड भी हो सकता है, केवल वुड ही नहीं, अगर कोयले को भी काटने को भी कभी-कभी ह्यू कहा जाता है। ओके, तो कुल्हाड़ी से काटना, तराशना, काटना। मेक और shape something by cutting और chopping a material such as a wood और स्टोन। सेंटेंस में क्या हो जाएगा, seat hewn out of a fallen tree trunk. तो ट्री ट्रंक गिर गया, उसको काट के ऐसे शेप में ले आए कि लोग उसके ऊपर बैठने लगे, एक सीट सी बन गई। ह्यून मतलब काटना, चॉप, चॉप करना, चॉप करके शेप देना या फिर काटना सिंपली। चलिए पहली news, PM welcomes home a team of Afghan Hindus and Sikhs. देखिए पंजाब और उत्तर प्रदेश में वोटिंग होने वाली है, यहाँ पे एक डेलीगेशन अफगान हिंदूज का और सिख्स का मिला है प्रधानमंत्री मोदी जी से। इन लोगों को थोड़ी टेंशन है कि भैया हमें सिटीजनशिप मिलेगी कि नहीं मिलेगी। अब देखिए जो हिंदूज और सिख आए हैं अफगानिस्तान के अंदर, उनका तो जाना देखो बहुत मुश्किल है। तालिबान का वहां पे राज है और अब लग नहीं रहा कि जल्दी तालिबान का राज अफगानिस्तान से जाने वाला है। तालिबान की ही सरकार बनेगी, अब कितनी पीपल फ्रेंडली होती है, कितनी डेमोक्रेटिक होती है, वो एक अलग चीज है।
फिर बहुत सारे ऐसे हिंदूज और सिख्स भी हैं जो कि बहुत पहले ही भाग के आ चुके हैं अफगानिस्तान से इंडिया के अंदर, तो उनको इंडिया की सिटीजनशिप नहीं मिल रही है, प्लस अनअवेलेबिलिटी ऑफ वीजाज। बहुत सारे ऐसे अफगानी मुस्लिम्स हैं जो कि इंडिया के अंदर हैं, बहुत सारे ऐसे अफगानी सोल्जर्स हैं जो कि यहाँ की ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स में ट्रेनिंग ले रहे थे, बहुत सारे आप कह लो अफगानी स्टूडेंट्स इंडिया की यूनिवर्सिटीज में पढ़ रहे थे। ये सब लोग अब वापस भी नहीं जा पा रहे और इंडिया में इनका वीजा रिन्यू हो नहीं रहा है। तो इस तरीके की बड़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। इन अफगानी सिख्स और हिंदूज की बात करें तो बहुत सारे अफगानी सिख्स और हिंदूज हैं इंडिया के अंदर जो कि 1990s से ही आप देखो अफगानिस्तान में जाके धंधे वगैरह के लिए चले गए थे, जिसमें निदान सिंह सचदेवा हैं जिनको चमकानी डिस्ट्रिक्ट पक्तिया प्रोविंस में अफगानिस्तान में जून 2020 में अगवा कर लिया गया था, बाद में इनको रेस्क्यू किया गया। फिर एक इंडियन बिजनेसमैन थे अफगान ओरिजिन के, बंसारी लाल अलेंदा, इनको तालिबान ने अबडक्ट कर लिया था सितंबर 2021 में, फिर पैसे दे के छोड़ दिया था। तो ये सब के चलते अगर आप देखो तो अफगानी सिख्स और हिंदूज, ये देखिए काफी वल्नरेबल कम्युनिटी थी। समझिए, बहुत सारे लोग ये बोलेंगे यहाँ पे कि भाई अफगानी सिख्स और हिंदूज को यहाँ पे जगह दी जा रही है, अफगानी मुस्लिम्स को यहाँ पे जगह नहीं दी जा रही, ये बहुत गलत बात है। देखिए बात यहाँ पे ये है कि अफगानिस्तान की सोसाइटी इतनी ज्यादा फ्रैक्चर्ड है एथनिसिटी के नाम पे कि वहां पे सबको मारा जा रहा है, ठीक है ना। इनफैक्ट मुस्लिम्स भी वहां पे बहुत बड़े तादाद में मारे जा रहे हैं इन अफगानियों के द्वारा, अफगानी ये सॉरी ये तालिबानियों के द्वारा। तालिबान ज्यादातर पाश्तून्स हैं और जो दूसरी एथनिसिटी के लोग हैं जो कि इनको नहीं पसंद आते उनको मार देते हैं वो। लेकिन जो माइनॉरिटीज हैं उनके हालात तो बहुत ही ज्यादा खराब है अफगानिस्तान के अंदर। माइनॉरिटीज बचेंगी नहीं बचेंगी कोई गारंटी नहीं, और उनको कोई ज्यादा पूछने वाला भी नहीं है। तो इस रिस्पेक्ट में माइनॉरिटीज को प्रोटेक्शन देना थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब यहां पे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 की भी बात हो गई। मोदी जी ने बोला कि जब भी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू हो जाएगा उसके बाद से इन कम्युनिटीज को आसानी हो जाएगी। वैसे तो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पास हो चुका है, लॉ बन चुका है, लेकिन उसके लिए रूल्स फ्रेम नहीं हुए। जब तक रूल्स नहीं फ्रेम होंगे वो ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट नहीं होगा। फिर सरूप ऑफ गुरु ग्रंथ साहिब को भी अफगानिस्तान से यहां पे लेके आया गया था पिछले साल। सरूप क्या होता है देखिए, इसको आप पंजाबी में बीर भी कहते हैं। गुरु ग्रंथ साहिब जो कि सिखिज्म की होली बुक है, इसकी फिजिकल कॉपी होती है सरूप। एक सरूप में 1430 पन्ने होते हैं, ठीक है ना भाई। तो जैसे कि रामायण हो गई, आपकी इस्लाम में कुरान हो गई, वैसे ही सिखिज्म धर्म में गुरु ग्रंथ साहिब होती। अगर आप देखो तो जो पांचवें सिख गुरु थे गुरु अर्जन देव साहब, इन्होंने पहली बीर को कंपाइल किया था, physical copy, okay, Guru Granth Sahib की 1604 में, और इसको रखा गया था अमृतसर में गोल्डन टेम्पल में। फिर जो दसवें सिख गुरु थे गुरु गोबिंद सिंह जी, इन्होंने कुछ और वर्सेस को कंपाइल किया और बीर में जोड़ा, और फाइनली गुरु ग्रंथ साहिब जो किताब है, जो ही होली आपके लिए बुक है, और आप देखिए सिख धर्म में इसको केवल किताब नहीं माना जाता है, ये एक जीवित गुरु है, क्योंकि ये गुरु सिख धर्म के फॉलोअर्स को हर समय पे ये बताते हैं कि आपको अपनी जिंदगी में क्या करना है।
1708 में खुद गुरु गोबिंद सिंह जी ने गुरु ग्रंथ साहिब को लिविंग गुरु बताया था सिख का। और अगर आप देखें तो कोई एक ऐसी बॉडी जिसके पास गुरु ग्रंथ साहिब बुक को पब्लिश करने की अथॉरिटी है तो वो है शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी को। ये एक सौ साल पुराना ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सिख श्राइन्स को इंडिया के अंदर मैनेज करता है। टोटल देखा जाए तो अफगानिस्तान में तेरह स्वरूप थी, तेरह बीर्स थी गुरु ग्रंथ साहिब की कॉपीज। अगर आप देखो तो सेवन पहले ही इंडिया के अंदर लेके आई जा चुकी हैं, तीन अभी लेके आई गई जब से तालिबान का राज आया है, तो अभी के लिए तीन अफगानिस्तान में बची हुई हैं स्वरूप्स। Let's see कि वो वापस आती हैं नहीं आती हैं। यहाँ पे अगर कोई कह लीजिए ऐसा ऑर्गेनाइजेशन होता अफगानिस्तान के अंदर राज में जो थोड़ी भी अपनी इंटरनेशनल इमेज के लिए कह लीजिए क्या नाम से अवेयर होता, थोड़ा भी माइनॉरिटीज के लिए अवेयर होता, तो वो ओपनली बोलता कि नहीं भाई हम सिख्स को प्रोटेक्शन देंगे, हम ओवरऑल स्वरूप्स को प्रोटेक्शन देंगे, लेकिन ऐसा कोई प्रोटेक्शन तालिबान की तरफ से नहीं आ रहा है। वो अपने जनरल आम जो मुस्लिम नागरिक हैं उनको ही प्रोटेक्शन नहीं दे पा रहे हैं, तो माइनॉरिटीज को तो क्या ही प्रोटेक्शन देंगे। फिर आगे बात की जाए C A A rooms not filled. देखिए अब तक सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट से रिलेटेड जो रूल्स हैं वो अब तक फ्रेम नहीं किए गए हैं। ये जो सी ए ए लॉ था जिसके चलते इतना बवाल हुआ पिछले दो सालों में, आपको बताने की जरूरत नहीं है। ये Hindus, Christian, Sikhs, Buddhist, Zoroastrian communities जो कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश से आई हैं इंडिया के अंदर 31 दिसंबर 2014 से पहले उनको भारत की नागरिकता दी जा सकती है अगर वो ये प्रूव कर सके कि भाई उनको अपने देश में जाने में खतरा है, और खतरा तो है ही भाई, ठीक है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान ये दो जगहें तो ऐसी हैं जहां पे ये हिंदूज और ये जो बुद्धिस्ट हैं और सिख हैं इनका रह पाना मुश्किल है, क्रिश्चियंस रह पाना मुश्किल है। बांग्लादेश हम कह सकते हैं कि फिर भी आप कह लो कि कंपेरेटिवली माइनॉरिटीज के लिए सेफ है। पाकिस्तान अफगानिस्तान के हालात तो बहुत ज्यादा खराब है और बांग्लादेश में कब खराब हो जाए पता नहीं। अभी आप देखिए कि बांग्लादेश में हिंसा भड़की हुई थी, ओवरऑल एक फेक न्यूज के चलते कितना बवाल हो गया था। ये तो कहिए शेख हसीना की सरकार है तो उन्होंने बवाल को कंट्रोल करके रखा, माइनॉरिटीज को प्रोटेक्ट करके रखा। खालिदा जिया की सरकार आ गई बांग्लादेश के अंदर तो कहो ओपनली माइनॉरिटीज को मारने लगे, कुछ भी हो सकता है। लज्जा नाम की नॉवल एक तस्लीमा नसरीन की, पढ़िएगा, उसमें बहुत बुरी चीज लिखी हुई है। हालांकि इंडिया में जब आप देखिए एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ था, बाबरी मस्जिद गिरा दिया गया था। बाबरी मस्जिद के बाद पाकिस्तान और बांग्लादेश में हिंदूज का रहना मुश्किल हो गया, तो ओपनली काट रहे थे वहां पे धर्म के नाम की लड़ाइयों में। हालांकि ये सब चीजें बहुत ही मतलब मेंटली इंस्टेबिलिटी वाली चीजें हैं, आप पढ़ोगे तो आपका अंदर से अजीब सा लगेगा, बट जो हुआ है पहले वो तो हुआ है। फिर आगे बात की जाए तो अभी भी बहुत सारी सिटीजनशिप की जो एप्लीकेशंस हैं वो पेंडिंग है, ठीक है। सीए के रूल्स कब तक इंप्लीमेंट होंगे क्लियर कट नहीं है, let's see सरकार कब इंप्लीमेंट करती है। General studies paper two government policies and intervention में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है on horse back fighting and oppressive custom.
तो भाई देखिए, राजस्थान के अंदर जो दलित यूथ्स है वो कास्ट बैरियर्स को तोड़ के ओवरऑल सोशल कस्टम्स को हटा के अपनी डिग्निटी को एसर्ट कर रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, मैं तो ये कहूँगा कि बहुत लेट हो रहा है ये। तो जो ऐसी कम्युनिटी के लोग हैं राजस्थान के अंदर, गाँव के इलाकों में कुछ टैबूज उनके ऊपर इंपोज किए गए। क्या टैबू है कि भाई वो अपनी शादी में घोड़ी नहीं चढ़ेंगे या घोड़ा नहीं चढ़ेंगे, ठीक है ना, जो भी आप अपने घर में मतलब शादी के समय पे चढ़ाया होता है। अब नया एक सोशल ट्रेंड आ रहा है दलित के अंदर कि जब भी उनकी शादी होगी वो घोड़ा चढ़ सकते थे। पहले अगर वो घोड़ा घोड़ी चढ़ते थे तो हाई कास्ट के लोग आके उनको परेशान करते थे और ठीक है ना, वायलेंस करते थे, लेकिन अब ये सब चीजें बंद हो गई हैं। ऑपरेशन समानता चलाया गया है लोकल एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस के द्वारा बूंदी डिस्ट्रिक्ट राजस्थान के अंदर। दलित यूथ को समझाया गया है कि आपका कॉन्फिडेंस है, आपके पास कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, आप अपनी शादी के समय पे घोड़ा घोड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको कोई नहीं रोकेगा। At the same point of time जो अपर कास्ट के लोग हैं उनको भी यहाँ पे समझाया गया है कि ये सारे बवाल मत करो, ज्यादा बवाल करोगे उठा के तुम्हें जेल में डाल दिया जाएगा, ठीक है ना, हर कोई बराबर है। और ये बात जितना जल्दी सब समझ जाएँगे उतना ही जल्दी अच्छा होगा और जरूरी भी है। इंडिया के अंदर सोशल कोहेजन ही नहीं होगा तो फिर काय बात का देश। ओके, तो ये चीजें यहाँ पे हुई हैं। और ही 24 साल के मनोज बैरवा, इनके वेडिंग प्रोसेशन आया। उस वेडिंग प्रोसेशन नीम का खेड़ा विलेज में था, उन्होंने घोड़ी चढ़ा। वो वही विलेज वही गली थी जहाँ पे लगभग तीन तीस साल पहले इनके अंकल जब घोड़ी चढ़ाए थे तो उनको काफी मारा पीटा गया था, लेकिन अब ये सब चीजें नहीं हो रही है। समानता कमिटीज बनाई जा रही हैं राजस्थान के अंदर। दलित्स के अगेंस्ट जहाँ जहाँ पे भी डिस्क्रिमिनेशन के केसेस ज्यादा हैं वहाँ पे समानता कम्युनिटीज बनाई जा रही हैं। इसके अंदर सरपंच है, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर है, स्टेशन हाउस ऑफिसर है, पुलिस के मेंबर्स है, एडमिनिस्ट्रेशन के मेंबर्स हैं। ये लोग दलित को ओवरऑल आप कह लो कॉन्फिडेंस देते हैं कि आप जो भी करिए अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के अंदर आप कर सकते हैं, और हाई कास्ट के लोगों को रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई देखो तरीके से रहो, ज्यादा हीरो बनोगे तो फिर जेल में पहुंचोगे। अब वो हजार साल पुराना समय नहीं रहा, जो कि सही भी है। तो ये ओवरऑल यहाँ पे न्यूज है। अच्छा, ये न्यूज ज्यादा इसलिए भी न्यूज में रही क्योंकि इंडियन पुलिस सर्विसेज के में सेलेक्ट हुए 2020 के कैडर में इंडियन पुलिस सर्विसेज में एक ऑफिसर सेलेक्ट हुए हैं जिनका नाम है सुनील धनवंता। अभी जो सुनील धनवंता जी हैं ये मणिपुर कैडर के हैं, लेकिन एक्चुअली में इनका जो होम स्टेट है वो है राजस्थान। तो जयपुर के डिस्ट्रिक्ट, जयपुर डिस्ट्रिक्ट के सूरजपुरा विलेज में ओवरऑल आप देखो तो यहाँ पे ये अपनी शादी में बिंदौरी प्रोसेशन में अपनी घोड़ी पे चढ़ के गए। बिंदौरी प्रोसेशन आप कह सकते हो एक फोक डांस है राजस्थान झालावाड़ में। तो मैरिज के समय पे या होली के समय पे डांस होता है। तो ओवरऑल ये अपनी शादी में घोड़ी पे चढ़ के ओवरऑल इन्होंने अपना प्रोसेशन निकाला। वो बहुत नॉर्मल है। देखिए शादी के समय पे घोड़ी चलना it's very normal thing, ठीक है। तो जब इनकी शादी हुई थी और ये घोड़ी चढ़े थे तो उस समय पे पुलिस वगैरह ने और एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह ने काफी सिक्योरिटी वगैरह लगा रखी थी। अब ऑब्वियस सी बात एक आईपीएस की शादी है तो सिक्योरिटी तो होगी ना। ये तो कितना अजीब हो जाएगा कि एक आईपीएस शादी कर रहा है और चूँकि वो एक दलित कास्ट का है और अपर कास्ट वाले आके बवाल मचा रहे हैं, अगर ऐसा कुछ होने लगा तो बहुत ही अजीब सा लगेगा। तो इसलिए भी यहाँ पे मणिपुर कैडर के सुनील धनवंता जी न्यूज में थे। ये न्यूज आई थी, ठीक है ना, उतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी तो अलग से डिस्कस नहीं की थी मैंने।
तो इसीलिए बिंदौरी प्रोसेशन भी रिसेंटली न्यूज में था। तो बिंदौरी प्रोसेशन में जो फोक डांस होता है उसमें धोती कुर्ता पहन के लोग ग्रुप में डांस करते हैं, इसमें स्टिक्स का इस्तेमाल किया जाता है, गुजरात के गरबा डांस जैसा ये डांस होता है। तो ये बिंदौरी प्रोसेशन वाला जो डांस है, बिंदौरी जो फोक डांस है, याद रखिएगा झलावर राजस्थान का है। और भी राजस्थान के बहुत से फोक डांस है, जैसे कि घूमर है, कलबेलिया है, भवई है, कच्ची गोड़ी है, गैर, चारी, कठपुतली, छांग, दांडिया, तेरह ताल, ये सब राजस्थान के फोक डांस है। GS paper one salient features of Indian society में न्यूज कहां आएगी। नेक्स्ट है row over summoning West Bengal assembly. देखिए भैया, वेस्ट बंगाल के गवर्नर जगदीप धनखड़ साहब ने जो चीफ मिनिस्टर है वेस्ट बंगाल की ममता बनर्जी, उनके प्रपोजल को, रिकमेंडेशन को रिजेक्ट कर दिया। वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी जी चाहती थी कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का सेशन हो 7 मार्च से। अब सोचिए, एक चीफ मिनिस्टर चाह रहा है कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का सेशन हो, तो कौन बड़ी बात है यार, स्टेट चीफ मिनिस्टर तो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शनरी है स्टेट में। लेकिन यहाँ पे <laughs> जगदीप धनखड़ साहब ने ममता बनर्जी जी की इस रिक्वेस्ट को नकार दिया। अब क्यों नकार दिया, तो देखिए गवर्नर साहब ने रिसेंटली ट्वीट किया और ट्वीट में उन्होंने क्या लिखा, Honourable CM Mamata Banerjee recommendation to summon assembly on 7 March had to be returned for constitutional compliance. Governor summons assembly on the recommendation made by the cabinet after due compliance of rules of business under Article 166 of the Constitution. मतलब यहां पे 166 clause 3 of the Constitution के चलते गवर्नर क्या बोल रहा है कि रूल्स ऑफ बिजनेस को फॉलो करते हुए अगर सच में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का सेशन बुलाना है तो अकेले चीफ मिनिस्टर के बोलने पे नहीं होगा, पूरा का पूरा कैबिनेट जब रिटर्न तरीके से बोलेगा तब होगा। लेकिन यहां पे सिर्फ चीफ मिनिस्टर ने बोला था, इसलिए ओवरऑल मैं इस पर्टिकुलर प्रपोजल को रिजेक्ट कर रहा हूं, मैं इसको वापस भेज रहा हूं सीएम के पास। पूरा जो कैबिनेट है वो एक कंबाइंड सिग्नेचर के थ्रू मुझे बोले कि हाँ भाई स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का सेशन बुलाओ तो मैं बुलाऊंगा। मतलब गजब ही लड़ाई हो रही है। जगदीप धनखड़ साहब अक्सर कर क्वेश्चन करते रहते हैं वेस्ट बंगाल के एडमिनिस्ट्रेशन के, तो बीच में तो ममता बनर्जी जी इनसे चिढ़ के इनको ब्लॉक ही कर दिया था। जी हाँ, ट्विटर पे ममता बनर्जी जी जगदीप धनखड़ को ब्लॉक कर चुकी थी, ये न्यूज काफी वायरल भी हुई थी, ठीक है ना। वही कहे ना कि मतलब दीदी ने भी सोचा कि यार ये इतना दिमाग खराब कर रहा है, इसको साइड ही करो, ठीक है। तो जगदीप धनखड़ साहब के पीछे सेंटर का हाथ है। तो स्टेट गवर्नमेंट ने फाइल भेजी थी 17 फरवरी को गवर्नर को कि भैया 7 मार्च से स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का सेशन बुलाओ। इन्होंने बुलाने से मना कर दिया। कि बोला गवर्नर साहब ने कि भाई एंडोर्समेंट होना चाहिए पूरी की पूरी कैबिनेट का, अकेले ममता बनर्जी के सिग्नेचर से कुछ नहीं होने वाला। तो वेस्ट बंगाल और राजभवन, राजभवन जहां गवर्नर बैठता है स्टेट का, इसके बीच की जो झड़प है वो अभी भी जारी है। बीच में जगदीप धनखड़ साहब ने ममता बनर्जी से बोला कि आइए बैठिए बात करिए, हम अपने बीच के इशू को सॉर्ट आउट करेंगे। चीफ मिनिस्टर आके बैठ के बात नहीं कर रही। समझिए आप बात को, चीफ मिनिस्टर क्यों गवर्नर से बैठ के बात करेगा? चीफ मिनिस्टर को लोगों ने इलेक्ट किया है, गवर्नर बस एक कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शनरी है। जी हाँ, एक गवर्नर एक स्टेट के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शनरी है। राज्य जो नियम कानून पास करेगा उसको गवर्नर सिग्नेचर देगा, अनटिल अनलेस वो नियम कानून देश की संप्रभुता को तो नहीं तोड़ रहा, केंद्र सरकार की ताकत को तो नहीं कम कर रहा, सेक्शनिस्ट टेंडेंसीज को तो आगे नहीं बढ़ा रहा। जब तक इस प्रकार के नियम कानून नहीं आते तब तक गवर्नर को चुपचाप से रह के इलेक्टेड सरकार की बात सुननी चाहिए। लेकिन जब गवर्नर ओवरऑल इलेक्टेड सरकार के लिए एक रोड़ा खड़ा करता है तब चीजें प्रॉब्लमेटिक होने लगती हैं। और अगर आप देखो तो केरला और तमिलनाडु और कहीं ना कहीं वेस्ट बंगाल में ऐसा हो रहा, अक्सर कर द हिंदू में ये सब चीजें छपती रहती हैं। GS paper two constitutional bodies और रोल ऑफ गवर्नर में न्यूज काम आएगी। अगली न्यूज है first batch of three M H sixty R multi role helicopters to arrive. भैया मिड जुलाई 2022 में यूएस से M H sixty R multi role helicopters के पहले तीन हेलीकॉप्टर्स पहुँच जाएँगे इंडिया के अंदर। वैसे तो ये हेलीकॉप्टर लास्ट जुलाई 2021 में ही इंडियन नेवी को हैंडओवर कर दिए गए, लेकिन यूएस में ही है। यूएस में हमारे इंडियन सोल्जर्स गए हैं, उनकी ओवरऑल वहाँ पे ट्रेनिंग हो रही है फ्लोरिडा, सैन डिएगो और पेंसाकोला में। तो इस न्यूज में इंपॉर्टेंट यह है कि हम लोग M H sixty R multi role helicopters खरीद रहे हैं यूएसए से। हम रशिया से भी हेलीकॉप्टर्स खरीद रहे हैं जिनका नाम है Kamov K A thirty one early warning helicopters. Defence acquisition council पहले क्लियर कर चुका है, छह Kamov K thirty one helicopters खरीदे जाएँगे रशिया से। ओके, कॉन्ट्रैक्ट नेगोशिएशन कमेटी बनाई गई थी नवंबर 2020 में, सितंबर 2021 में इसने कॉमर्शियल बिड्स रखी और ये जो नए हेलीकॉप्टर्स आ रहे हैं ये इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत पर डिप्लॉय किए जाएँगे। वैसे यूएस वाले हेलीकॉप्टर्स खरीदना मेरे हिसाब से ज्यादा बेटर है, रशिया वाले हेलीकॉप्टर्स तो अक्सर कर क्रैश होते रहते हैं, रिसेंटली आपने खबरें सुनी ही है। इंडिया ने M H sixty R helicopters के लिए एक 2.2 बिलियन डॉलर्स की डील हुई थी, ठीक है ये। और ये जो डील थी ये कब हुई थी? जब डोनाल्ड ट्रंप फरवरी 2020 में इंडिया आए थे। 2025 तक सारे के सारे हेलीकॉप्टर्स की डील कंप्लीट करनी है, ठीक है भाई। इन हेलीकॉप्टर्स में इंडियन मेड इक्विपमेंट्स को भी लगाया गया है। नेवी के पास फ्रंट लाइन वॉरशिप्स के ऊपर रखने के लिए हेलीकॉप्टर्स की कमी है। 111 नेवल यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स का जो टेंडर है वो ओवरऑल फ्लोट किया जा रहा है यहाँ पे सरकार के द्वारा। जल्दी से जल्दी हम ज्यादा से ज्यादा हेलीकॉप्टर्स खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, बट एक्चुअली में जो हेलीकॉप्टर्स का प्रोक्योरमेंट प्रोसेस है वो बहुत सारी वजहों से डिले हो रहा है। ये जो Sea King forty two oblique forty two A helicopters थे ना, इनको नाइनटीन नाइंटीज़ में ही डीकमीशन कर दिया गया था। इनकी जगह आ रहे हैं M H sixty R helicopters और प्रोक्योरमेंट बहुत ज्यादा लेट चल रहा है। No doubt in M H sixty R helicopters में काफी कैपेबिलिटीज है। कैसी कैपेबिलिटीज? तो भाई flexibility of operation, enhance surveillance, attacking capability, लेकिन जो प्रोक्योरमेंट है वो बहुत डिलेड है।
फिर बात की जाए डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल की, तो एक हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है डिफेंस मिनिस्ट्री में। नई पॉलिसीज को डिसाइड करना, कैपिटल एक्विजिशंस करना आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में, इंडियन कोस्ट गार्ड में काम है डीएसी का। मिनिस्टर ऑफ डिफेंस चेयरमैन है डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल का। ये जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल थी ये ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की रिकमेंडेशन पे बनाई गई थी on reforming the national security system 2001 में कारगिल वॉर के बाद। एम एच सिक्सटी आर और कमाओ के ए थर्टी वन, ये दोनों प्रकार के हेलीकॉप्टर्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं। जीएस पेपर थ्री डिफेंस में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है PM Modi flags off hundred Kisan drones. भैया मोदी जी ने कॉन्फिडेंस एक्सप्रेस किया है इंडिया की कैपेबिलिटी में कि भाई हम लोग ड्रोन सेक्टर में दुनिया को एक नई लीडरशिप दे सकते हैं। हंड्रेड Kisan ड्रोन्स को यहाँ पे फ्लैग ऑफ किया गया है हमारी कंट्री के अलग-अलग भागों में, जो पेस्टिसाइड्स वगैरह स्प्रे कर रहे हैं, दूसरे फार्म मटेरियल स्प्रे कर रहे हैं। एक नॉवल और एक्साइटिंग इनिशिएटिव है ये फार्मर्स के लिए, ऐसा मोदी जी ने यहाँ पे अनाउंस किया। मोदी जी ने बोला कि हम ड्रोन सेक्टर को कंजर्वेटिव नहीं रख रहे हैं, बंधा हुआ नहीं रख रहे हैं, हम ऑलरेडी ड्रोन सेक्टर को ओपन अप कर चुके हैं। इंडिया का जो यंग टैलेंट है वो नए माइंडसेट के साथ इस ड्रोन सेक्टर को अप्रोच करे। टेक्नोलॉजी इनोवेशंस को यहाँ पे प्रायोरिटी दी जा रही है। ड्रोन्स अलग-अलग तरीकों से इस्तेमाल किए जा सकते हैं। स्वामित्व योजना में लैंड ओनरशिप को रिकॉर्ड बनाने के लिए भी ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया। मेडिसिन और वैक्सीन को अनरीचेबल एरियाज में पहुँचाने का ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया। जब भी ओवरऑल कहीं पे आपदा आती है वहाँ पे रिलीफ सप्लाईज पहुँचाने में ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जाता है। फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, फ्लावर्स को कम समय में जहाँ पे वो उगे वहाँ से उठा के ऐसी जगहों पे जहाँ पे उनको बेचा जाएगा, इसको करने में ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जाता है। ये जो Kisan ड्रोन्स हैं ये एग्रीकल्चरल लाइफस्टाइल में इस्तेमाल किए जाएँगे, चाहे प्री क्रॉप प्रिपरेशन हो, चाहे पोस्ट क्रॉप वैल्यू चेन हो, हर जगह पे इन ड्रोन्स को इस्तेमाल किया जाएगा। कैसे इस्तेमाल किया जाएगा? तो लैंड यूज प्लानिंग में इस्तेमाल किया जा सकता है। किसी एक एरिया के टेरेन को समझने के लिए, वहाँ की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, एग्रीकल्चर की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए, कैसे? तो भैया वहाँ पे स्प्रे वगैरह कर सकते हैं, पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स, दूसरे न्यूट्रिएंट्स को स्प्रे किया जा सकता है तेज प्रोसेस से, एफिशिएंट प्रोसेस से। प्लस फार्म लैंड्स की मैपिंग की जा सकती है, कौन सा फार्म लैंड्स किस इंसान का है ये बात मैप किया जा सकता है ड्रोन्स के थ्रू, और उसके हिसाब से लोन वगैरह बांटे जा सकते हैं। ठीक है, क्रॉप असेसमेंट, क्रॉप के इंश्योरेंस में, मार्केट इंटरवेंशन में, वाटरशेड एरिया में कहां कहां पे इरिगेशन नहीं हुआ है, कहां कहां पे इरिगेशन की जरूरत है, कहां कहां पे एक्सेस इरिगेशन हो रहा है, इस चीज को पॉइंट आउट करने में, फार्म मैकेनाइजेशन में, इन सब चीजों में कहीं ना कहीं ये ड्रोन्स बहुत ज्यादा यूजफुल हैं। GS paper two government policies and intervention में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है rear seat belts help promote safety but are rarely used. देखिए एक चीज तो होती है कि कार के अंदर आगे की दो सीटें, एक ड्राइवर उसके बगल की एक सीट, और पीछे की जो सीटें होती हैं उनको आप बोलते हो Rear seat. अब क्या है कि इनोवा जैसी गाड़ी है तो पीछे दो लेयर्स हैं, अगर स्विफ्ट जैसी गाड़ी है तो पीछे एक ही लेयर है। स्विफ्ट में क्या होता है कि आगे दो लोग और पीछे दो या तीन बैठ गए। इनोवा में क्या है कि आगे दो लोग, उसके पीछे वाली सीट में तीन, उसके पीछे वाली सीट में तीन। तो आगे वाली जो दो सीटें होती हैं उसमें तो सीट बेल्ट होती है, पीछे वाली जो सीटें होती है ना कारों में, उसमें भी सीट बेल्ट होती है, लेकिन उन सीट बेल्टों को जल्दी कोई पहनता नहीं है। ये इंडिया की प्रॉब्लम है। तो इंडिया के अंदर वैसे मैं आपको बता दूं कि लैक ऑफ अवेयरनेस है। ओवरऑल जो Rear seat पे लोग बैठे हैं उनके लिए भी सीट बेल्ट लगाना बहुत जरूरी होता है। और होता यह है कि जो गाड़ी में पीछे वाली सीट होती है ना, उसमें जो बेल्ट होती है वो वैसे ही होती है जैसे फ्रंट सीट की होती है, लेकिन पीछे वाली सीटों में क्या है कि आपकी कमर को बांधने के लिए भी एक स्ट्रैप होता है, ठीक है। अभी के लिए कारों में क्या है कि जो पीछे अगर दो सीटें हैं, दो सीटें हैं तो दोनों में ओवरऑल बेल्ट्स बांधने के लिए जैसे फ्रंट सीट होती है और एक कमर को बांधने के लिए दोनों तरीके की सीटें होती, मतलब बेल्ट्स होती हैं। बीच वाला पैसेंजर, अगर पीछे तीन सीटें हैं तो बीच वाले पैसेंजर के लिए जस्ट उसके वेस्ट पे एक स्ट्रैप होता है, ठीक है ना, ओके। लेकिन अब क्या है कि सरकार के हिसाब से, सरकार के नियम कानूनों के हिसाब से, मतलब सरकार का यहां पे प्रपोजल है कि पीछे की सीटों में चाहे दो के बजाय तीन सीटें हो, तीनों में एक ही प्रकार की सीट होगी, मतलब वाई शेप्ड। वाई शेप्ड मतलब एक आदमी अगर ऐसे बैठा हुआ है सीट पे तो नीचे जो उसका वेस्ट को बांधने के लिए तो स्ट्रैप होगा, साथ साथ वो जो बेल्ट सीधे ऐसे खींचते हैं ये भी होगी, तो एक वाई शेप आ जाता है, इसलिए इसको बोला जाता है वाई शेप्ड बेल्ट। होता यह कि पीछे की सीटों में अगर बीच वाली सीट के लिए आप केवल वेस्ट की सीट रखोगे तो कल की डेट में कोई क्रैश होता है तो वेस्ट पे पूरा इंपैक्ट आएगा, तो वेस्ट की हड्डी वगैरह टूट सकती है। अगर आप वाई शेप्ड बेल्ट्स को इस्तेमाल करते हैं पीछे वाली सीटों में तो एक्सीडेंट्स के समय पे जो जोर आएगा, जो फोर्स आएगा, वो सोल्जर्स और वेस्ट सब पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा बॉडी पे, तो चोट लगने के चांसेस यहाँ पे कम हो जाते हैं। पिछले ही महीने एक ड्राफ्ट नोटिफिकेशन निकाला गया था स्टेक होल्डर कंसल्टेशन के लिए मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज के द्वारा, और यह बोला गया था कि all front facing seats in a vehicles of M one category. Front facing मतलब जैसे फॉर एग्जांपल कार में अगर आप बैठे तो कार जिस डायरेक्शन में चल रही है उस डायरेक्शन में अगर आप फेस करो सीट पे बैठो तो बोला था फ्रंट फेसिंग सीट्स। कभी-कभी बसों में आपने देखा होगा कि बस जिस डायरेक्शन में चल रही है सीट उसके अपोजिट डायरेक्शन में होती है, मतलब आप बैठोगे तो उल्टे डायरेक्शन में देख रहे होगे। लेकिन कारों में वो कार खासकर जिसमें आठ पैसेंजर्स तक की जगह है इंक्लूडिंग ड्राइवर, और सारी की सारी जो सीटें हैं वो फ्रंट फेसिंग है, इसको आप M one category of car बोलते हो। तो इस प्रकार की कारों में हर सीट के लिए सीट बेल्ट्स का हिसाब यहाँ पे किया जाएगा। थ्री पॉइंट बेल्ट जो कि वाई शेप्ड की होती है उसका हिसाब यहाँ पे किया जाएगा, ताकि कल की डेट में कोई एक्सीडेंट होता है तो वेट इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो सके आपकी पूरी बॉडी में। ठीक है भाई, तो थ्री पॉइंट बेल्ट सीट लगाने की बात हो रही है, मतलब सरकार इस बात को मैंडेटरी कर रही है कि पीछे वाली सीटों में भी सारी सीट के लिए आपकी थ्री पॉइंट बेल्ट होगी, बीच वाली सीट के लिए जो टू पॉइंट बेल्ट होती है ना उसको भी थ्री पॉइंट बेल्ट में बदला जाएगा। Rule 138 clause 3 of the central motor vehicle rules क्या बोलता है कि passengers seated in the front seat और the persons occupying front facing rearing seats Must wear seat belts while the vehicle is in motion. मतलब कि चाहे आप आगे बैठे हो कार में, चाहे पीछे बैठे हो कार में, आपको सीट बेल्ट पहुँच पहननी है, और अगर आपने सीट बेल्ट नहीं पहनी तो हजार रुपए का फाइन लगेगा। अब अक्सर कर आपने देखा होगा कि फॉलो नहीं करते हैं, जो लोग पीछे बैठते हैं वो सीट बेल्ट नहीं पहनते हैं, आगे बैठने वाले सीट बेल्ट पहन लेते हैं, चूँकि आगे से अगर कोई ट्रैफिक हवलदार या ट्रैफिक पुलिस रोकती है तो वो आपका सीट बेल्ट देखती है, तो डर के मारे इंसान पहन लेता है। ज्यादातर केसेस में अगर ट्रैफिक पुलिस का डर नहीं तो वो नहीं पहनते हैं, लेकिन एक्चुअली में नियम कानून ये बोलता है कि पीछे बैठे हुए यात्रियों को भी पहननी है, केवल आगे वालों को नहीं। एक स्टडी कंडक्ट कराई गई थी सेव लाइफ फाउंडेशन के द्वारा 2019 में हमारे देश की 11 सिटीज में 6306 रिस्पोंडेंट्स में से केवल 7% लोगों ने यह बताया कि वो Rear seatbelts का इस्तेमाल करते हैं। अब कुछ लोग तो अवेयर हैं ही, लेकिन ज्यादातर लोग यहाँ पे अवेयर नहीं है। और केवल 27.7% रिस्पोंडेंट्स को यह पता था कि अगर वो पीछे की सीट नहीं लगा रहे हैं तो मतलब लगाना पीछे की बैठ मतलब सीट पे बैठने वाले लोगों को यह पता था कि हाँ भाई सीट बेल्ट लगाना मैंडेटरी है। लगभग 73% लोग ऐसे थे, 72% जिनको ये पता ही नहीं था कि ये लगाना मैंडेटरी है। कारों में पीछे में भी सीट बेल्ट होती, जल्दी लोग लगाते नहीं है। ठीक है, तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे कुछ स्टैटिस्टिक्स निकल के आ रहे हैं। अगर लॉ की बात की जाए तो लॉ आपको मिलेगा सेंट्रल मोटर व्हीकल्स रूल 1989 में। तो sub rule 3 of rule 138 of central motor vehicle rules 1989। तो एक मोटर व्हीकल में जिसमें सीट बेल्ट प्रोवाइड की गई है, अब सीट बेल्ट कौन से कानून के थ्रू प्रोवाइड की जाती है, तो sub rule 1 of rule 125 and sub rule 1A of rule 125A, इन दोनों के हिसाब से ओवरऑल अगर आप देखो तो कारों में सीट बेल्ट प्रोवाइड की जाती है। अगर आप रूल 125 1 को देखो तो वो कार जिसकी इंजन कैपेसिटी 500 सीसी से ज्यादा की नहीं है और वो मोटरसाइकिल नहीं है और थ्री व्हीलर नहीं है, तो ऐसे केसेस में आगे बैठने वाला ड्राइवर और उसके बगल में बैठे वाले इंसान के लिए सीट बेल्ट होगी। रूल 125 1A क्या बोलता है कि हर ऐसी मोटर व्हीकल कार जिसमें 8 सीटें तक हैं, लगेज वगैरह है ठीक है, 8 सीटें मिला, ड्राइवर की सीट मिला के, उनको भाई आपको सीट बेल्ट देनी पड़ेगी। मतलब मैन्युफैक्चरर, ये जो रूल 125 क्लॉज 1 और रूल 125 क्लॉज 1 है, ये बेसिकली किसके लिए है? मोटर व्हीकल्स के मैन्युफैक्चरर के लिए, कि ये जो भी कार बनाएँगे उसमें सीट बेल्ट देनी पड़ेगी। तो इन कारों में सीट बेल्ट आ गई। उसके बाद पहनने का नियम आता है sub rule 3 of rule 138 of central motor vehicle rules 1989 में, कि भैया चाहे फ्रंट मतलब आप कार चलती हुई कार में आगे बैठे हो चाहे पीछे की Rear सीट में बैठे हो, अगर व्हीकल मोशन में है तो आपको सीट बेल्ट पहननी पड़ेगी। ठीक है, तो central motor vehicle rules 1989 sub rule 3 of 1 rule 138 और रूल 125 क्लॉज 1, रूल 125 क्लॉज सब 1 ए, या फिर sub rule 1 of rule 125 और sub rule 1 A of rule 125, ये याद रखिएगा।
ठीक है भाई, GS paper two government policies में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है moths vital to pollination in Himalayan ecosystem. तो भैया अभी एक रिसेंट स्टडी हुई है, इस स्टडी में पता लगाया गया है कि हिमालयन इकोसिस्टम में पॉलिनेशन के लिए मॉथ्स वाइटल है। ये जो स्टडी है ये स्टैब्लिश करती है 91 स्पीशीज ऑफ मॉथ्स को as potential pollinators of 21 plant families in Sikkim and Arunachal Pradesh in north eastern Himalayas. ये जो रिजल्ट्स हैं दे एज्यूम सिग्निफिकेंस, चूंकि क्या है कि मेजॉरिटी ऑफ जो पॉलिनेशन रिलेटेड स्टडीज हैं वो डायर्नल पॉलिनेटर्स पे बेस्ड है, बीज बटरफ्लाइज पे। डायर्नल जो दिन में एक्टिव है, नॉक्टर्नल जो रात में एक्टिव है। डायर्नल मतलब दिन में एक्टिव है, रात में सोते हैं, नॉक्टर्नल मतलब रात में एक्टिव है, दिन में सोते हैं। तो भाई दिन के पॉलिनेटर्स के ऊपर तो काफी स्टडीज हुई थी, बट रात के पॉलिनेटर्स के ऊपर ज्यादा स्टडी नहीं हुई। ये जो पर्टिकुलर स्पेशीज में रात के पॉलिनेटर्स के ऊपर भी फोकस मारा गया है। तो इस स्टडी में जो 65% मॉथ्स हैं उनके 91 स्पेशीज ने ओवरऑल एक significant quantity of pollen grains को ट्रांसमिट किया है, मतलब ये पोटेंशियल पॉलिनेटर्स हैं। पॉलिनेशन का फिनोमिना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में मैं थोड़ी देर में डिस्कस करूंगा। स्पेशीज यहाँ पे कौन कौन सी हैं, तो टेलीफासा एसपी जिसको आप क्रैम्बिडी भी बोलते हो, क्रुकुलिया एसपी, नॉक्ट्यूडी भी बोलते हो, ये हाईएस्ट क्वांटिटी ऑफ पॉलन लेके जाती हैं। फिर जियोमेट्रीडे, जियोमीटर मॉथ्स बोलते हैं इनको, और एरिबिडे जिसको एरिबिड मॉथ्स या टाइगर मॉथ्स या लिचन मॉथ्स बोलते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट मॉथ फैमिलीज हैं, पॉलन ट्रांसपोर्टेशन में काफी काम आती हैं। फिर एक मॉथ स्पेशी है एकिया जनाता, ओके, ये एक इंपॉर्टेंट पेस्ट है अलग अलग इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट प्लांट्स का, इसको भी एक पोटेंशियल पॉलिनेटर की तरह आइडेंटिफाई किया गया। ओके, तो आप ये कह सकते हो कि ओवरऑल आप देखो तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इस स्टडी में पता किया गया है कि जो मॉथ्स हैं वो मॉथ्स बहुत जबरदस्त पोटेंशियल पॉलिनेटर्स हैं। ओवरऑल देखा जाए तो इन पॉलिनेटर्स का हिमालयन इकोसिस्टम के सस्टेनेंस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जीरो मीटर सी लेवल से लेकर 3000 मीटर तक की ऊंचाई में जो मॉथ्स हैं ये एक्टिवेटेड हैं और काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जिस समय पे हम घर में सो रहे होते हैं उस समय पे टायरलेसली ये मॉथ्स अपना काम कर रहे होते हैं, भले अननोइंगली कर रहे होते हैं, लेकिन इनके इस काम पे हमारा इकोसिस्टम की सस्टेनेबिलिटी डिपेंड करती है। पॉलिनेटर क्या होता है? तो एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट या फिर कह लीजिए एक ऐसा इंसेक्ट ऑर्गेनिज्म जो कि male part of the flower जिसको स्टेमन बोलते हैं वहां से पॉलन उठा के female part of the flower में लेके जाता है जिसको स्टिग्मा बोलते हैं, और इससे क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है, नए फ्रूट सीड्स और यंग प्लांट्स यहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं। पॉलिनेटर्स में bees, wasps, moths, butterflies, birds, flies, small mammals, bats, ये सब आते हैं। ठीक है, कुछ इंसेक्ट्स और एलिमेंट्स जैसे कि बैट, बीटल्स और फ्लाइज ये फ्लावर्स पे जाते हैं, बहुत सारी चीजों के लिए, शेल्टर के लिए जाते हैं, खाने पीने के लिए जाते हैं, और फिर वहां से उठ के वो किसी दूसरे फ्लावर पे जाते हैं, उनको पता भी नहीं चलता है। वो अनइंटेंशनली बहुत सारे पॉलन्स को, वो जो पॉलन्स होते हैं वो उनकी सरफेस पे स्टिक हो जाते हैं, एक फ्लावर से दूसरा फ्लावर, दूसरे फ्लावर से तीसरा फ्लावर, तीसरे फ्लावर से चौथा फ्लावर, ये पॉलन्स ट्रांसफर होते रहते हैं और इससे ओवरऑल पॉलिनेशन के प्रोसेस में काफी मदद मिलती है। क्योंकि मेल प्लांट से एक प्रकार से आप कह लो कि सीमेन उठा के दूसरे फीमेल पार्ट तक लेके गए और क्रॉस फर्टिलाइजेशन हो गया, नए फ्रूट सीड्स वगैरह बन गए, जो कि इकोसिस्टम सस्टेनेंस में काफी इंपॉर्टेंस है। Environment biodiversity GS paper three में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है Putin launches nuclear drills. President Vladimir Putin ने रशिया के स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर मिसाइल फोर्सेस के ड्रिल्स को शुरू कर दिया है और वॉशिंगटन का यह बोलना है कि रशियन फोर्सेस बहुत ही एग्रेसिव पोस्चर में यूक्रेन के बॉर्डर पे खड़ी हुई हैं और ये कभी भी अटैक कर सकती हैं। अगर आप देखो तो अब तक कोल्ड वॉर से लेके अब तक का सबसे वर्स्ट कॉन्फ्लिक्ट है ये। जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं यूएस के लॉयड ऑस्टिन, उन्होंने बोला कि जो रशियन फोर्सेस हैं वो बहुत ज्यादा यूक्रेन के बॉर्डर के क्लोज आ रहे हैं। रशिया का स्टैंड क्या है कि नाटो को हमें ये एश्योरेंस देना पड़ेगा कि यूक्रेन कभी भी नाटो प्लान मतलब ज्वाइन नहीं करेगा और नाटो की तरफ से ऐसा कोई एश्योरेंस निकल के आ नहीं रहा है। वॉशिंगटन ओपनली बोल रहा है कि रशिया कभी भी अटैक कर देगा यूक्रेन के ऊपर, रशिया बोल रहा है हम अटैक नहीं कर रहे हैं भाई, हम तो पुल बैक कर रहे हैं। तो चीजें यहाँ पे काफी बिगड़ गई हैं। ओवरऑल रिसेंटली रशिया ने इल्जाम लगाया कि कुछ मिसाइलें यूक्रेन के द्वारा दागी गई, उनके शेल्स आके रशियन टेरिटरी भी गिरे, एक बिल्डिंग पे लगा, किसी को चोट नहीं लगी। यूक्रेन ने बोला है कि भाई हमने ऐसा यहाँ पे कुछ भी नहीं किया है। उल्टा यूक्रेन ने यहाँ पे बोला है कि रशियन एग्रेसिव स्टांस के चलते इनका एक सोल्जर यहाँ पे मर गया। ओवरऑल हालत बहुत खराब है। दो रीजन्स यहाँ पे न्यूज पे हैं, आपको पता होना चाहिए, एक है डोनेट्स्क, एक है लुहांस्क। डोनेट्स्क और लुहांस्क में रहते हैं रशियन रेबल्स। रशियन रेबल्स मतलब वो लोग जो कि रह तो यूक्रेन की बाउंड्री के अंदर रहे हैं, लेकिन ये सपोर्ट करते हैं कि इनका इलाका रशिया के अंदर चला जाए। ठीक है भाई, अगर आप नक्शा में देखोगे तो यहाँ पे आपको ये रीजन नजर आ रहा है, एक ये रीजन है, एक ये रीजन, बिल्कुल रशिया के साथ बाउंड्री लगा के रखा हुआ है। अब खास बात यह है कि ये वाला जो बॉर्डर है ना, ये बहुत हद तक सील है, यूक्रेन की फोर्सेस के अंदर घुसना मुश्किल हो पा रहा है और रशिया के साथ जो बॉर्डर है वहां से आराम से लोग आ जा रहे हैं। तो ऑलमोस्ट डोनेस्क और लुहान ये जो दो जगहें हैं ये पूरी तरीके से यूक्रेन के कंट्रोल के अंदर नहीं है। यहीं पे मिन्स्क प्रोसेस के अप्रूवल की बात हो रही है और मिन्स्क प्रोसेस के चलते रशियन रेबल्स को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाए इसकी बात हो रही है। अब यूक्रेन ओपनली तो अपनी इन टेरिटरीज को छोड़ नहीं सकता, यूक्रेन इनको बोलता है टेम्परेरली ऑक्यूपाइड टेरिटरीज, जैसे कि क्रीमिया है, ओवरऑल इनके ऊपर मॉस्को की ज्यादा चल रही है। ये दोनों प्रोविंसेस अगर आप मिला दो तो लगभग पैंसठ सौ स्क्वायर माइल्स की प्रोविंसेस हैं। इस बवाल के शुरू होने से पहले इन इलाकों में हैवी इंडस्ट्री, कोल माइनिंग काम करती थी। डोनेट्स में तो you, UEFA euro 2012 की चैंपियनशिप भी हुई थी। एक बड़ा जबरदस्त एयरपोर्ट था, जब से यहाँ पे जंग शुरू हुई है एयरपोर्ट बर्बाद हो चुका है और ये पूरा का पूरा इलाका यूक्रेन से ऑलमोस्ट कट ऑफ हो चुका है, लेकिन रशिया के साथ इस इलाके का बॉर्डर ओपन है। ठीक है, तो ये पूरी की पूरी न्यूज है दोस्तों। Thank you for watching. GS paper two international relations में न्यूज आपके काम की है। I hope आपको इस प्रकार के लेक्चर से कुछ ना कुछ नॉलेजफुल जानने से मिलता है। देखिए, मैं हमेशा बोलता हूं, अगर आपके पास इन न्यूज से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा हो जो कि हो सकता है मुझसे छूट गया हो या पीपीटी में मैंने कोई न्यूज कवर ना की हो, तो डेफिनेटली आप अपनी नॉलेज से हमें रूबरू करवाएं। अपना जो भी कमेंट है, जो भी एक्स्ट्रा नॉलेज है, ज्ञान है, वो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। अच्छा लगा तो मैं बाकी लोगों के पढ़ने के लिए इसको ओवरऑल पिन कर दूंगा आपके कमेंट को।
इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे रेगुलरली पीडीएफ्स आपको मिल जाती हैं और if possible for you please click the join button. अपना ध्यान रखिए, पढ़ते लिखते रहिए दोस्तों। रेगुलरली अगर आप साठ से आठ दिन की, साठ से आठ घंटों की या फिर आठ नौ दस घंटे तक की भी अगर बिल्कुल फोकस्ड पढ़ाई कर रहे हैं तो you are on your way in a very innovative way. So thank you for watching friends, पढ़ते रहिए, have a great day, good bye.